तो अब सवाल यह नहीं है कि फोकस करना है या नहीं करना वो तो सबको बता है एक बच्चे को भी बता है कि फोकस करना चाहिए और फोकस करने की क्या पावर्स है और क्या होता है फोकस करने से सवाल यह है कि इतने distractions के बावजूद भी आज के टाइम में अगर हमको focus करना हो तो कैसे करें yes or no? yes or no? आज के टाइम में कैसे करें वो सवाल है अगर हमको यह समझ आ जाए कि आज के टाइम में exactly focus कैसे करना है यब बाकी के लोग कैसे कर रहे हैं हम कुछ भी कर सकते हैं we can make the impossible possible किसी भी illusion को सच कर सकते हैं कुछ भी बदल सकते हैं अपनी reality बदल सकते हैं इस दुनिया की reality बदल सकते हैं सब कुछ बदल सकते हैं इतनी power दा जाएंगी हमारे अंदर मगर क्यासे करना है उसके सिर्फ दो तरीके उसके सिर्फ दो तरीके हैं एक ये है कि आप अपने बाहर के environment को change करो मतलब external जो आपके ask pass की चीजे हैं उसको बदल दो जो sportsmen और athletes करते हैं एक athlete को अगर gold medal जीतना है Olympics में तो वो क्या करेगा गर पे बैठा रहेगा, picture में जा करके popcorn खाएगा, या पूरा दिन बैठ करके ताश खेलेगा अपने गरवालों के साथ में गर्मियों की छुटियों में क्या करेगा, क्या करेगा maximum time stadium में spend करेगा maximum time जहां पर उसके जैसे और बहुत सारे लोग है वो नहीं भी चाहेगा तो वहाँ पर distractions ही नहीं है तो mind automatically focus होता चला जाएगा तो एक रास्ता तो यह है कि हम अपने external environment को change कर दे, मतलब कि अपने घर से निखल जाए, अपनी family को छोड़ दे या maximum time कहीं और spend करे this is one way पर practically मैं आपसे पूछूँँगा यहां कितने लोग हैं जो अभी मतलब एक दिन के अंदर-अंदर अपने external environment को बदल सकते हैं हैं, बहुत कम लोग बहुत कम लोग, practically मतलब यह कि जिस घर में आप रहते हो, आप वहीं रहोगे आप कहां जाओगे, घर चोड़ दोगे आप जिस office में काम करते हो, आप वहीं रहोगे आप नहीं भी चाहो तो महाँ पर politics की बाते हो रही होगी negative बाते चल रही होगी आप बैठे होगे उसी environment में, तो आप focus क्या खाक करोगे तो focus कैसे करेंगे अब उसका एक दूसरा तरीका है पहला तरीका था कि अपने बाहर के environment को बदलो दूसरा है अपने अंदर के environment को change करतो अपने अंदर हम बदल सकते हैं इतने तरीके से बदल सकते हैं कि बाहर एक लाग distractions भी होगी तो उसका हमपर असर नहीं होगा असर होना बंद हो जाए So simple अपने अंदर के environment को change करना है अब यहां तक भी समझ आ जाता है कि अगर हम अपने अंदर के environment को किसी तरीके से change कर देते हैं तो काम हो गया लेकिन कैसे करना है यह अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है उसके तीन बहुती simple से steps हैं तीन steps उसमें आप अपने अंदर के environment को बदल सकते हो इस हद तक बदल सकते हो कि उसके बाद में किसी भी distraction का आप पर कोई असर नहीं होगा वो आएगा, नहीं आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन आप अपना illusion को reality बना लोगे उसका पहला step जो अभी आपने बोला था why कि focus क्यों करना है या यह कहो कि focus करना भी है या नहीं करना कई बार जरुआती नहीं होती focus करने की unnecessary हम focus करने की कोशिश कर रहे है तो why clear होना चाहिए मतलब यह कि जो भी आप करना चाहते हो या जिस चीज पे आप focus करने का सोच रहे हो अपने जिस भी illusion पे वो आप करना भी चाहते हो या नहीं वो आवाज आपके अंदर से आ रही है या नहीं या बहार सुन करके कर रहे हो सो सीधा सा फंडा है कि जो अंदर से हो वो करना है उस पे focus बागी किसी चीज पे focus नहीं करना तो why clear करना बहुत जरूरी है तो why clear हो जाए उसके बाद क्या आता है where to focus, right what बोलें उसको या where बोलें what to focus on या where to focus for example आप जाओ अपने गर से निकलो और जा अगर के एक auto रिक्षा में बैठ जाओ और उसको बोलो भाई फटा फट ले चल मुझे फटा फट ले चल और बादा कैसे लेके जाएगा आपकी शगल देखिया गएगा भाई कां से आयो पहले ये तो बादा जाना का है जाना का है ये ही नहीं बादा मलदा what to focus on where to focus is very very important सबसे important है why to focus करना है बहुत बढ़िया कहां focus करना है where to focus अब किसी भी loser के पास चले जाओ उसके पास list होगी बहानों की कि मैं इस वज़े से fail हुआ अपनी life में इस वज़े से मैं कुछ नहीं कर पाया बहुत लंबी list है और वो किसी को भी बैठके convince कर सकते हैं मुझे भी convince कर सकते हैं लेकिन अपने आपको कैसे convince करोगे यार अपने आपको कैसे convince करोगे कि ये list सच है और दूसरी तरफ winner के पास चले जाओ उसके पास में हजार वज़े होगी वो ना करने की जो वो करना चाहता है सिर्फ एक वज़े होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और वो कर जाएगा क्युकि उसका focus उन हजार बहानों पर नहीं है उन हजार वजाओं पर नहीं है सही जगे पर है जहां पर होना चाहिए वहां पर है जो है उस पर है और हमको यहां तक भी समझ आजाता है, हमारा step 1 क्लियर हो गया, कि why to focus, step 2 क्लियर हो गया, where to focus, अब क्या आता है, how to focus, right, how to focus, कि भाई, focus करना कैसे है, यह दोनों चीज़े समझ आ गई, आपने ढूल ली अपने अंदर से, इसमें कोई rocket science नहीं है, देख लिया कि यह चीज़ मेरे अंदर से आ रही है, मुझे अपनी strength पर focus करना है, जो चीज़ मेरे पास है, उस पर focus करना है, अब सवाल यह है कि focus करना कैसे है, कि अपने उस अंदर के environment को change कैसे करना है, जिसकी मैंने बात करी, तो अब मैं आपको बताऊंगा, अपना एक real life experience, कोई theoretical बात नहीं, कि practically life में काफी बार, जो मैंने अपने इस अंदर के environment को change किया है, वो कैसे किया है, क्या किया, जिससे वो अंदर के environment ऐसा बना, कि automatically focus हो गया, मैंने focus करा, नहीं focus हो गया, सो वो कैसे हुआ, दो साल पहले, मेरे एक test हुआ, एक doctor ने test लिख करके दिया, और finally जब वो test कराया, cholesterol का, तो पता लगा कि मेरा cholesterol level बहुत हाया हो चुका था, अब अब डेंजर मार्क के उपर था, तब मेरे अंदर से आवाज आ गई, मतलब वो why clear हो गया, कि भाई अब तो करना ही है, करना है या मरना है, बाढ़ में क्या business, बाढ़ में क्या सारा पैसा, क्या करूँगा इसका मैं, क्या करूँगा अगर healthy नहीं है तो, सब बिकार है, सब यहीं धरगा धरगा रह जाएगा, वो funda clear हुआ, अंदर से आवाज आई कि करना है, अब second step था, where to focus on, मतलब कि exactly क्या करना है, क्या करना है, क्यों करना है clear होगा, बट क्या करना है, इस बार मैंने कोई जल्दी नहीं करी, मैंने का, इस बार मैं बड़े अराम से करूँगा, research करके, समझ करके, कि बही, ultimately focus करना कहा है, यह कहना गलत होगा, कि मैं health पर focus कर रहा हूँ, health अपने आप में एक बहुत बड़ा term है, health मैं मतलब क्या क्या करूँगा, 50 चीजों पर focus करूँगा, अगर ध्यान से आप उस कैरली की कहानी को देखो, तो उसने कितने goals पर focus किया, 10 goals पर, 20 goals पर, एक goal पर, बस एक goal, उसको बिल्कुल क्लियर था, कि यहाँ focus करना है और वहाँ करना है, बस, और कुछ भी नहीं, तो मेरे को वो एक goal चाहिया था, कि वो एक goal क्या होगा, तो जब पढ़ा है, तो समझ आया कि जो basic funda था, इसका health का, या जो मेरा basic root cause था, वो क्या था, कि जब भी weight भड़ता है, उसके पीचे simple सा एक reason होता है, कि अगर हम, जितनी हमारी भूक है, उससे ज्यादा खाएंगे, तो weight भड़ेगा, कम खाएंगे तो weight कम होगा, simple सा funda है, जिसको calories बोलते हैं English में, calories बोलते हैं, सारा खेल उसका है, तो वो चीज़ समझ आ गई, और फिर जब थोड़ा सा और पढ़ा, तो समझ आया कि इसका solution क्या है, मतलब exact मैं वहां तक पहुच गया, solution बहुत ही simple था, solution यह था, कि अगर मैं अभी दीरे खाने लग जाऊं, तो problem solve हो जाएगी, और फिर जब net पे गया, मैंने जा गर गए, एक simple सी line सर्च करी, benefits of chewing your food 32 times, हजारों पे जा गए, हमको इंडिया में पता नहीं है, लेकिन internationally, इस simple से fundे के उपर, पता नहीं कितनी research हो चुकी है, scientifically कितनी research हो चुकी है, और उसमें technically बताया हुआ है, कि exactly क्या होता है, कि अगर एक simple line में बताऊ, कि जब हम खा रहे होते हैं, तो हमारे पेट से, हमारे mind तक signal पहुचने के लिए, कि हमारा पेट भर गया है, उसमें 20 minute लगते हैं, scientifically ये प्रूब हो गया है, कि 20 से 25 minute लगते हैं, और जब हम emotional eating कर रहे होते हैं, मतलब जब हम मन की भूग मिटाने के लिए खा रहे होते हैं, तो हम 10-15 minute में, सब खतम कर देते हैं, तो जब तक 20 minute होते हैं, तब तक बहुत देर हो चुकी होती हैं, जो हमारे सब के साथ में हो रहा था, मेरे साथ भी हो रहा था, तो मुझे समझ आया, अगर किसी तरीके से, ना 32 बार चबाऊं, तो सारी problem solved, ना किसी exercise की जरुवत, ना dieting की जरुवत, ना कुछ और करने की जरुवत, सिर्फ दीरे खाना हैं, सब solved, मैंने का, मिल गया, जहां पर focus करना है, where to focus on, गोल मिल गया, मनलब सिर्फ इस 32 पर focus करना है, और बहुत excited, जैसे ये चीज़ क्लियर हो गई, अब सिर्फ एक चीज़ रह गई, how to focus, कि focus कैसे करना है, उसमें कभी दिमागी नहीं लगाया, किसी ने बताया नहीं की कैसे करना है, मैं उसी दिन घर पे, जो डिनर था, उसको धीरे धीरे खाने लगा, टीवी ओफ किया, धीरे धीरे, बत्तिस बार चबाया, धीरे धीरे खाया, बड़ा खुश, excited, क्यार मैंने तो कर दिया, कर दिया, अब शुरू करती है, आप देखो कितना मज़ा आएगा, उसके बाद में, अगले दिन, फिर से, ब्रेकफास्ट में वही, 32 ताइम्स, फिर से, लुच में वही, दिनर में वही, और एक काफी दिन तक चला, कोई अइडिया, कितने दिन चला होगा, ये कर दे, तीन दिन, तीन दिन, सच बता रहहूं, तीन दिन, तीन दीन आथ, बाक टुन मालल लाइफ, मलाब सब बौल गया, अगले दे मेरा मन भी निए कर रोगा, 32 बार चबाने का, मन में नहीं कर रहा था मैं अगया बिकार है याया यह सारी चीज़ 10-15 दिन निकल रहा था लाइफ बाक टुनॉमल वही सब वैसी चल रहा था सब माइंड से सब फंडा निकल गया बत्रित बत्रित का अब मुझे जवाब मिला के कैसे फोकस करना है हाव तो फोकस अगें सपोर्ट से मैं एक मैगजीन पट्रा था महाँ पर इंटर्वीव था टाइगर वोट्स का ताइगर वोट्स का नाम सने है सब ने अल्थो नाव यॉल नो हिम बिकास फॉल दॉल रॉंग रहा था बट स्टिल ताइगर वोट्स इस दुनिया का बेस्ट गॉल्फ प्लेयर गॉल्फ के अंदर जो टाइगर वोट्स के अंदर पोटेंशल है वो और किसी में नहीं है सब लोग मानते है तो उसका इंटर्व्यू बढ़ रहा था और उसमें उसने इसने एक्जाक्ली बताया था how to focus कि वो क्या करता है मैंने पढ़ा और मैं हेल गया बहुत सिंपल सी चीज थी अब मेंको ऐसी सिंपल सिंपल चीज़ों में बड़ा मज़ा आता है जो complicated बाते होती है वो मेरे उपर से निकल जाती है तो सिंपल सी चीज वो कहता है कि जब भी मुझे एक shot मारना होता है तो मैं पहले hole की तरफ देखता हूँ फिर ball की तरफ देखता हूँ ध्यान से देखना बहुत सिंपल सी चीज है hole की तरफ देखता हूँ ball की तरफ देखता हूँ hole की तरफ देखता हूँ hole की तरफ देखता हूँ, ball की तरफ देखता हूँ और क्या था है, तब तक देखता रहता हूँ तब तक देखता रहता हूँ जब तक कि मेरे mind के अंदर exact picture ना बन जाए, वो film ना बन जाए कि वो ball उस hole के अंदर जा रही है मतलब तब तक देखता रहता हूँ जब तक वो picture बिल्कुल clear ना हो जाए तब तक मैं shot नहीं मारता लोग क्या गल्दी करते हैं उसे पहले shot मार देते हैं यह उस picture को बनाते ही नहीं हो और shot मार देते जैसे ही यह पड़ा मैं हिल गया, मैंने का यार कमाल हो गया, यह funda तो मुझे पता था, इसमें कुछ भी नया नहीं था, और मज़ेगी बात सिरफ पता ही नहीं था इसको मैं पहले अपनी life में कई बार apply कर चुका था, लेकिन business में health में नहीं business में, अपने काम में इस funda को exact में apply कर चुका था लेकिन मैंने सुचा कि वो तो उसको खोला, उसमें से जा करके एक CD निकाली, वो CD थी मेरे favorite song की लक्षे movie का एक गाना है, आप सबने सुना होगा अपने अगर मेरा IIT का वीडियो देखा है तो उसमें भी मैंने बताया है तो उस गाने के बारे में अब मैं आपको exactly बताने वाला हूँ हो काम कैसे करता है तो उस गाने की CD को निकाला और उसको play कर दिया और loop में बार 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 सुनने लगा इस बार मुझे समझ आचुका था जबाब मिल चुका था कि मैं पिछली बार क्या गल्ती करता था, या हमेशा जिंदगी में मैंने क्या गलती करी जब भी मैं fail हुआ तो मेरे को पता लग गया था कि अब इस बार वो गलती नहीं होने वाली और मैं बिल्कुल confident था कि आप तो achieve होगा ही होगा तो अब ये बिल्कुल clear था कि अब मैं 32 बार नहीं चबाओंगा तब तक जब तक मेरे mind के अंदर वो picture नहीं बन जाती कि मैं दीरे-दीरे खा रहा हूँ चाहिए उस process में दो दिन लगें चाहिए चार दिन लगें चाहिए दस दिन लगें मैं नहीं करूँगा मैं इस चीज को शुरू ही नहीं करूँगा मतलब वो shot मारूँगा ही नहीं उस shot को मारूँगा ही नहीं बस देखता रहूँगा देखता रहूँगा देखता रहूँगा और वो ही किया उस गाने को पाँच बार सुना तस बार सुना बीस बार सुना एक दिन में सुनते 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 mind में सिरफ एक goal सिरफ एक target 32, सुनने में अजीब लग रहा होगा 32, 32, पस कि मैं अजीब सी चीज, अजीब सी, करता रहा करता रहा, और फिर जहा करके कुछ पेपर्स लिए, उस पर बड़ा बड़ा लिखा 32, ले जहा करके अपनी अलमारी के अंदर, अपने लापटाप बैक के अंदर, अपनी गाड़ी के अंदर, अपने ऑफिस के अंदर, तक कि जहां भी जाओ, मुझे वो दिखे वो दिखे, उसके बाद में एक बुक, जो मैं पहले से पढ़ चुका था इस चीज के बारे में, कि धीरे-धीरे कैसे चबाते हैं, कैसे खाते हैं इस बुक का नाम है इस बुक को जो मेरी बुक शेल्फ में ही पड़ी हुई थी, उसको निकाल करके लाया, इस बर मैंने ठान लिया कि इसको तीन बार पढ़ूँगा, जब तक तीन बार इसको पढ़ पढ़ के खतम नहीं कर लेता, इसको छोड़ूँगा ने इस बुक को, पढ़ता रहा पढ़ता रहा, पढ़ता रहा, धीरे धीरे, धीरे, मेरे अंदर का environment change होने लगा अंदर का, जो environment था जिसकी मैंने बात करी थी, वो बदलने लगा मतलब, इस तरीगे से और वो शॉट इदर उदर चला जाता था, सीधा उस hole में नहीं जाता था तो इस बार वो clear होने लगा और चौथे दिन, चौथे या पांचवे दिन एकदम से एक बड़ा अजीब सा थौट आया मन में कि मुझे, जिस थाली में मैं खाता हूं, उसी में मुझे छेट करना पड़ेगा एक प्लेट उठाई और सामने से चाकू गरम किया उदर से मेरी वाइफ देख रही थी, कैती, क्या प्लाइन है वई नहीं, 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 नहीं प्लेट नहीं, प्लेट नहीं मैं यहां से, पुरा अच्छे से, वो करके, होल किया मैंने कहा कि जिस ताइम पर मैं खा रहा होंगा उस ताइम पर मेरे सामने यह होना चाहिए मैंना लिखा हुआ दिखना चाहिए, यह मुझे घूर रहा होना चाहिए मैं इसको देख रहा हूँ और ये मुझे देख रहे दूसरा फाइदा जो मुझे समझ आया था कि मेरे प्रॉब्लम का यह तो है ही कि मैं ज्यादा खाता हूँ लेकिं ज्यादा क्यो खाता हूँ क्योंकि हम इंडियन्स के दिमाग में एक बड़ी अजीब सी चीज भरी हुई है बच्पन से लेकर आज तक कि बेटे खाने को कभी जूटा मच होड़ना है ये दिमाग में चाद पेट खराब होजा लेकिन खाने को जूटा मच होड़ना तो समझ आ रहा था कि जब मैं नॉर्मल प्लेट में खाता था पहले तो उसमें क्या होता था कि लिया जैसे दाल चावल है तो लिया और भर दिया अच्छे तरीके से जैसे अब दुबारा मिलना ही नहीं है जैसे बाकी गरवाले सब खतम कर देंगे ऐसा होता है हम सब के साथ मैं जितनी भूग है उसे जादा ले लिया आदत पढ़ी हुई है आदत पढ़ी हुई है तो जादा भर दिया अब इसमें वो नहीं हो सकता था ये बात क्लियर थी महला इसमें अगर मुझे खाना है तो मुझे क्या करना है थोड़े से चावल ला ले थोड़े सा दाल और फिर खाया नहीं तो यहां से निकल जाएगा पूरी टेबल गंदी हो जाएगी और फिर में को डाट पढ़ेगी घर में तो मैंने का कि यार ये फंडा सही है ये ही करना है और इसको करना शुरू किया करता रहा करता रहा क्यूंकि मैं उस जोन में था तो मेनेश प्लेट को छोड़ा नहीं बीच में एक दो बार थोट भी आए कि क्या बेकार की चीज़ है उठा के डस्मिन में डालो ना जब घर पे सुझ मेरा मजाग उठा ते कहते हैं, यह क्या कर रहा है, क्या है यह इससे क्या होगा, यह तो बड़ी अजीब सी चीज है, अगर करना है तो पार्क में जा करके दौड लगाओ, मैंने का आप रुको तो सही, रुको तो सही, देखो तो सही क्या हो रहा है, एक illusion reality बनने ही वाली है, बनने ही वाली है, और यह हुआ, उसके कुछ महीन है के अंदर-अंदर, ऐसे चेंज़ आए बोडी के अंदर, जो मुझे खुदी यकीन है वागे, हो क्या रहा है, कि कैसे हो रहा है, और सब कुछ पदल गया, जो वेट मेरा, सुनने में छोटी लग रही होगी, लेगिन मेरी लाइफ की सबसे बड़ी सक्सेस, अगर आप मुझसे पूछो क्या है, तो वो ये है, from 83 to 84 kgs, 267 kgs, आज का टाइम में, अजिदी नहीं, ये चीज पहले की तरह नहीं है, पहले क्या होता था, मैंने वेट लॉस तो कड़ लिया, दो माइने में वापस है, back to normal life, वापस से उससे जधा वेट हो जाता था, मैं पहले जितना था उससे भी ज़्यादा हो जाता था अब मेंटेंड है क्यों क्योंकि जड़ी खतम हो गई ना अब मेरे को इस प्लेट की जरुवत नहीं है मैं इसमें नहीं खाता अब यह मन समझो मैं रेस्ट्रॉम में ले जा करके इसको छोड़ दिया छूट गई यह प्लेट लेकिन मेरी आदत बतल चुकी है अब अगर मैं चाहूं भी तो मैं जल्दी नहीं खा सकता मुझे आदा घंटा चाहिए ही चाहिए अपना खाना खतम करने के लिए और जब नहीं कहा सकता तो problem solved problem solved जड़ से खतम अब अगर आप exactly देखो मैंने क्या किया मैंने आपको बता दिया सब बता दिया कि कैसे किया क्या किया और वो किस तरीके से काम किया और इस फंडे को लाइफ में एक बार नहीं मैं बता नहीं कितनी बार लगा चुका हूँ कितनी बार अलग-अलग चीजों में कि जा करके एक ऐसा zone create करता हूँ जहां जा करके सब कुछ असान लगने लग जाता है और फिर सब चीज़ अपने हाँ होने लग जाती आप उस peak state में होते हो जहां पर आप कुछ भी कर सकते हो तो मैंने आपको exact बता दिया कि यह क्या करना है कि अपने एक illusion को चुनना है उस पर पूरा focus करना है तब तक करना है तब तक करना है उस काम को करना नहीं है सिर्फ focus करना है और जब आप focus करते रहो करते रहो करते रहो और आपके mind में picture clear हो जाएगी यह चीज होगी तब उसको करना शुरू करना है और तब आप उस काम को करोगे तो वो हो जाएगा यह थी पूरी पूरी process